दोस्तों, काफी समय से जो हमारी वीडियोस पर आपने कमेंट किया कि फिर से हम वीडियो लेकर आए D Pharmacy पर और D Pharmacy के बारे में आपको बताएँ। दोस्तों, D Pharmacy पर कई सारी वीडियोस मैंने बनाई है, B Pharmacy पर भी वीडियोस बनाई है, साथ में M Pharmacy पर भी वीडियो बनाई है। हम हमेशा कोशिश करते हैं कि आप तक एजुकेशन से रिलेटेड, चाहे वो कॉलेजेस हो, यूनिवर्सिटीज हो, चाहे वो कोर्सेज हो, उनकी पूरी इंफॉर्मेशन आप तक पहुँच सके, आपके साथ कोई प्रॉब्लम ना हो, आप किसी स्कैम में ना फंस जाए। D Pharmacy करने के दोस्तों बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, B Pharmacy करने के भी बेनिफिट्स हैं, बट आज का ये जो वीडियो है ये D Pharmacy पर ही आधारित है। D Pharmacy के बारे में ही ज्यादातर मैं आपको बताऊँगा। D Pharmacy के बारे में पूरी जानकारी आपको मिलेगी, कोर्स आप कब कर सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी है, फीस क्या होगी, कहां से आप करेंगे, गवर्नमेंट संस्थान से करेंगे या फिर प्राइवेट यूनिवर्सिटी से करेंगे, साथ ही वैकेंसीज कैसे आती हैं, D Pharmacy करने के बाद आप क्या क्या कर सकते हैं, B Pharmacy से कैसे अच्छा है D Pharmacy, और साथ में क्या क्या स्कोप्स आपके पास है, सब चीजों पर डिस्कस करेंगे आज अपनी इस वीडियो के माध्यम से। ज्यादा कुछ जानने के लिए D Pharmacy के बारे में दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। दोस्तों, होता क्या है कि आप जब भी कभी बारहवीं पास करते हो, बारहवीं पास करने के बाद में अगर आप चाहते हो मेडिसिन लाइन में जाना, मेडिसिन लाइन में जाना चाहते हो या फिर आप pharmacist बनना चाहते हो, यहां पर B Pharmacy या D Pharmacy दोनों के ही ऑप्शंस आपके सामने होते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं B Pharmacy करें या D Pharmacy करें। दोस्तों, सबसे पहले सजेशन पे ही मैं आऊंगा। दोस्तों, B Pharmacy करना चाहते हो, चार साल का होगा, चार साल का टाइम आपको देना होगा, बट एक चार साल में जो आप पढ़ेंगे वो काफी एडवांस लेवल की चीजें होती हैं, जबकि D Pharmacy में देखा जाए तो यहाँ दो साल का कोर्स होता है। दो साल का कोर्स होगा, बारहवीं के बाद ये कोर्स होता है। बारहवीं में मिनिमम आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, साथ में पीसीबी आपके पास होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायो, तभी आप कर पाएंगे D Pharmacy. D Pharmacy करने के बाद हालांकि बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास खुल जाते हैं। फीस की अगर हम बात कर लें दोस्तों, तो फीस गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज में या गवर्नमेंट के कॉलेजेस में, मतलब गवर्नमेंट एक यूनिवर्सिटी है उसके जो कॉलेजेस होते हैं उसमें फीस आपको कम मिलेगी। दोनों साल की फीस सत्तर हजार, साठ हजार, एक लाख रुपए तक हो सकती है। इतने में एडमिशन दोनों साल के लिए आपका हो जाएगा। बट प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में ऐसा नहीं है। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में फीस काफी ज्यादा है, आपको दो लाख से लेकर तीन लाख तक के बीच में फीस देनी पड़ सकती है। काफी स्टेट में तो चार लाख तक दोस्तों ये फीस है। फीस डिपेंड करती है कि आप कहां पर एडमिशन ले रहे हैं, हॉस्टल ले रहे हैं कि नहीं, साथ में एडमिशन लेने के बाद किस तरह से आप अपनी स्टडी को कंटिन्यू करेंगे। नॉन अटेंडिंग भी एक प्रोग्राम होता है, बट दोस्तों ये इलीगल है, जिसमें आप क्लासेस नहीं लेते हैं, जिसमें सिर्फ आप जाकर एग्जाम्स अटेंड करते हैं। ऐसा आप ना करें, क्लासेस लें तभी आपको नॉलेज मिलेगी। प्रैक्टिकल कोर्स है दोस्तों, प्रैक्टिकल कोर्स में जब तक प्रैक्टिकल ज्ञान आपको नहीं तब तक कोई फायदा नहीं। और अब तो टेस्ट भी आ गया है, एग्जिट टेस्ट आपको देना है। एग्जिट टेस्ट क्लियर आप तभी करोगे जब आपको नॉलेज होगी। तो D Pharmacy करते ही, जैसे ही D Pharmacy आपने कर ली, आप pharmacist बन सकते हैं। सबसे अच्छा बेनिफिट इसमें यह है कि बारहवीं पास करते ही जैसे ही आपने D Pharmacy किया आपको रोजगार मिल जाता है। और कंप्लीट करने के बाद में चाहे तो आप कहीं नौकरी कर लें, किसी भी pharmacist के पास आप नौकरी कर लें, हॉस्पिटल्स में बहुत सारी नौकरी आपको मिल जाती है, अपनी फार्मेसी शॉप आप खोल सकते हैं। बस आप बारहवीं पास कर लें किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, किसी भी रिकॉग्नाइज संस्थान से, उसके बाद D Pharmacy कर लें, दो साल का कोर्स होगा। D Pharmacy करने के बाद रोजगार का बहुत अच्छा ऑप्शन आपके लिए बन जाता है। पर नॉलेज जरूर लें। नॉलेज ही आपको अगर नहीं होगी, किसी काम का नहीं ये कोर्स करना, बिना बात में कोर्स करके भी आप बैठ जाएंगे और आपका कुछ होगा नहीं, क्योंकि नॉलेज होना जरूरी है। किसी pharmacist की शॉप पर भी अगर आप लगते हो तो मेडिसिन के नाम तो आपको पढ़ने पड़ेंगे ना, तो मेडिसिन के नाम भी अगर आप पढ़ नहीं पाएंगे तो कैसे अपने कोर्स को करने के बाद में आप लोगों को मेडिसिन देंगे। हालांकि देखा जाए, चाहे अपना देश हो चाहे कोई भी देश हो, मेडिसिन लाइन में बहुत सारी वैकेंसीज हैं, मेडिसिन लाइन में स्कोप्स बहुत सारे हैं, करने के बाद कुछ ना कुछ आप अच्छा कर ही लोगे, इसलिए D Pharmacy कोर्स काफी अच्छा कोर्स है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं जो D Pharmacy के बारे में मैंने आपको बताया आपको समझ आया होगा। कोई भी किसी भी तरह के डाउट्स अगर आपके पास है, कमेंट बॉक्स में अपने सवाल पूछें या हमें Whatsapp करें। अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार में शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को जानकार बना सके। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की एजुकेशनल वीडियोस दोस्तों आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।